नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Nitin Thakur. सबसे पहले तो आपका शुक्रिया हमारी खबरों को इतना पसंद करने का। आपकी पसंद हमें ताकत देती है और यह हौसला भी कि हम जल्द से जल्द आप तक तमाम खबरें पहुंचाएं और बिल्कुल अलग एंगल से। अब बात करते हैं एक ऐसी खबर की जिसने पूरे देश में गहमा गहमी मचाई हुई है। 22 अगस्त को सुप्रीम कोर्ट ने एक ऐसा ऐतिहासिक फैसला सुनाया जिसका इंतजार 9 करोड़ मुस्लिम महिलाओं को लंबे वक्त से था। इंस्टेंट ट्रिपल तलाक का खात्मा। इंस्टेंट ट्रिपल तलाक यानी तीन बार एक बार में तलाक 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 कहा और पति और पत्नी का रिश्ता खत्म। दरअसल यह एक लंबी लड़ाई के बाद हकीकत में बदला, लेकिन एक बात ऐसी भी है जो जानते सब हैं, कहना कोई नहीं चाहता। इंस्टेंट ट्रिपल तलाक खत्म तो हुआ, लेकिन इसके साथ बवाल खत्म नहीं हुआ। कहीं ना कहीं एक और राजनीतिक मुद्दा सांसें ले रहा है और वक्त पड़ने पर वो बड़ा भी हो सकता है। यह है Common Civil Code. सबसे बड़ा सवाल आज यह पैदा हो गया है कि कहीं इंस्टेंट ट्रिपल तलाक को खत्म करना Common Civil Code की तरफ बढ़ना तो नहीं है। भाजपा के तीन कोर इश्यूज में से है एक Common Civil Code. दो इश्यूज आप जानते हैं, राम मंदिर और धारा 370। दोनों ही मामलों में राजनीति धीरे धीरे गर्मा रही है। अब Common Civil Code है जो इस इंस्टेंट ट्रिपल तलाक के खत्म होने के बाद गर्मा सकता है। भारतीय जनता पार्टी ने हमेशा ही कहा है कि जब वो सत्ता में आएगी तो कोशिश करेगी कि Common Civil Code को देश पर लागू कर सके। दरअसल अल्पसंख्यक समुदाय को कानून में कुछ छूट दी गई है उनके मजहब के आधार पर। कांग्रेस ने यह छूट शुरू से दी है, अब तक उन्हें मिलती रही है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी को यह छूट कभी बर्दाश्त नहीं थी। उसने हमेशा कहा कि एक देश में एक तरह का कानून लागू होना चाहिए, मगर यह लागू करना उतना आसान नहीं था। इसलिए भाजपा को इस एक मुद्दे पर बात कराने में भी तीन साल लगे। अब जब इंस्टेंट ट्रिपल तलाक खत्म हो चुका है तो कहीं ना कहीं यह Common Civil Code की भूमिका तो लगता है। सबसे अहम बात, बीजेपी सांसद सुब्रमण्यम स्वामी ने कहा कि इंस्टेंट ट्रिपल तलाक पर रोक सिर्फ एक शुरुआत है। दरअसल इसके बाद उनका अगला लक्ष्य यही Common Civil Code है। अब एक बात साफ है, जिस Common Civil Code को कांग्रेस ने कभी छेड़ा नहीं, उसी Common Civil Code को अब भाजपा छेड़कर दरअसल कहीं उसी राजनीति को जिंदा तो नहीं करना चाहती जो वो धारा 370 और राम मंदिर से साधती रही है। वहीं दूसरी तरफ जैसे जैसे भाजपा इस मुद्दे पर बात करेगी, वैसे वैसे कांग्रेस शायद अपने पुराने ठेठ मुस्लिम वोट बैंक को सिक्योर करने के लिए उससे उलट बात करेगी। तो अगर आने वाले दिनों में हम इस मसले पर हंगामा बरपा हुआ देखें सड़क या संसद पर, तो कोई बड़ी बात नहीं होगी। हां, दो अहम सवाल। क्या वाकई Common Civil Code को लाना देश में अल्पसंख्यकों को किसी तरह का खतरा महसूस कराएगा? दूसरा सवाल, क्या Common Civil Code लागू हुआ तो देश के अंदर राष्ट्रवाद की एक भावना पैदा नहीं होगी, एक समानता की भावना कि हम सब एक कानून को मानने वाले लोग हैं? इन दोनों अहम सवालों पर चर्चा होना बहुत जरूरी है पूरी ईमानदारी के साथ। लेकिन ईमानदारी से चर्चा होगी भी, इस पर शक है, इसलिए क्योंकि राजनीतिक दलों का पिछला रिकॉर्ड हमारी ये उम्मीदें धूमिल करता है। लेकिन यहां पर सबसे महत्वपूर्ण है आप, यानी पब्लिक। आपकी इस मामले में जो भी राय है, इन दो अहम सवालों पर आप जो कुछ भी सोचते हैं वो हमारे कमेंट बॉक्स में शेयर करें। बेझिझक बेहिचक बताएं कि इस मुद्दे पर चर्चा होना कितना जरूरी है। क्या वाकई ये कोई मुद्दा भी है? अल्पसंख्यकों को इस मुद्दे से डरना चाहिए या नहीं? और क्या एक मजबूत भारत बनाने के लिए Common Civil Code की जरूरत है? शुक्रिया। हम इस तरह के वीडियोस आगे भी लाते रहेंगे ताकि आप अपने विचार हमसे यूं ही साझा करते रहें। Thanks for watching.